हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि मुद्रास्फीति के आखिर कारण क्या होते हैं और इन कारणों पर हम विचार अगली वीडियो से एक एक वीडियो इस पर बनाएंगे। तो इसके मुख्यतः तीन कारण हो सकते हैं मुद्रास्फीति बढ़ने के। सबसे पहले मांग प्रेरित मुद्रास्फीति, जिसको डिमांड पुल इन्फ्लेशन बोला जाता है, जिसमें डिमांड में परिवर्तन होने से क्या होता है, मुद्रास्फीति हो जाती है। दूसरा कारण है लागत जन्य मुद्रास्फीति यानी कॉस्ट पुल इन्फ्लेशन, लागत से संबंधित जब कोई परिवर्तन होता है तब मुद्रास्फीति हो जाती है। और तीसरा कारण है वैश्विक कारणों से मुद्रास्फीति यानी इन्फ्लेशन बाय ग्लोबल कॉजेस। कुछ वैश्विक कारण होते हैं, सामान मंगवाते हैं या बेचते हैं, कुछ परिवर्तन करते हैं इंटरनेशनल लेवल पे, तब मुद्रास्फीति बन जाती है। तो ये भी एक कारण होता है। तो अगली वीडियो से हम एक एक करके आपको समझाएंगे कि मांग प्रेरित मुद्रास्फीति, डिमांड पुल इन्फ्लेशन क्या होती है, लागत जन्य मुद्रास्फीति, कॉस्ट पुल इन्फ्लेशन क्या होती है और वैश्विक कारणों से मुद्रास्फीति यानी इन्फ्लेशन बाय ग्लोबल कॉजेस क्या होते हैं। आई होप आज का वीडियो आपको समझ में आया होगा और अगली वीडियो से हम इस पर विचार करेंगे।